हेलो फ्रेंट्स वेल्कम बैक इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि जो हम लोग नई टीवी जब कभी पर्चेस करते हैं तो उस पीवी के साथ जो स्क्रीन होती है उसके उपर एक प्रोटेक्टिव फिल्म लगी रहती है तो उसको हमें निकालना चाहिए या नहीं निकाल खएंगे से वूष भीडियो में हम लोग बात करते हैं तो जैसा कि आप देख सकते हूं यह जो टीवी, बी पर जो है एक प्रोटेक्टिव फिल्म जो है, स्ट्रीन प्रोटेक्टर लगा हुआ है ठीक है और जैसा कि यहां पर कंपनी आपको बताती है कि यह जो फिल्म है यानि की प्रोटेक्टर है इसको आपको निकालना है for best viewing experience के लिए तो इसको निकालते टाइम बहुत ही केरफुली इसको निकालना है slowly slowly इसको पहले उपर तक निकालेंगे then उसको इस तरह से हम लोग आगे की तरफ निकालेंगे वैसे तो अगर आप इसको नहीं निकालते तो भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है लेकिन अगर आपको लेकिन अगर आप इसको नहीं निकालते हो तो यहां पर ना कुछ आप जैसा कि आप देख सकते हो यहां कुछ गैप्स जो है नजर आ रहे है एर के बबल्स जो है नजर अगर आप इसको नहीं निकालते हैं और इसको देखते हैं तो आपको जो है थोड़ी सी दिक्कत हो सकती है। कुछ-कुछ stickers और tape लगे हुए हैं वो जो है आपके view experience को थोड़ा सा बेकार कर देगे। ठीक है तो चलिए अब देखते हैं कि इसको निकालेंगे कैसे यह पूरा 43 इंचिस का डीली है और इस पर पूरे पर लगी हुई है तो पहले हम इसको यहां से कॉर्णर से निकालना स्टार्ट करते हैं ठीक है तो इस तरह से यह देखो सिंबॉल भी दिया हुआ है इसको पहले उपर तक निकालना उसके बाद में इस तरह से करना ठीक है तो यह मैं स्लोली स्लोली इसको निकालना तो इस तरह से काफी अच्छे से लगाए हुए हैं और कुछ टेप जो है बैजल स्टे भी लगे हुए हैं उनको हमको नहीं खेड़ रहा है अभी जल्दवाजी नहीं करने ही इसको फोड़ा सा देड़े देश लोड़ी शोड़ी नुकालने हैं तो अब जो है बहुत क्रियर जो है फोड़ी बवल देखने को नहीं देगा इस प्रोड़ेक्टर को निकालने को बाद मेरा है ताफी अच्छी जो है स्क्रीन दिख रही है और आप चाहो तो इसको भी निकाल सकते हैं यह लगे हुए तो यह रही तो अगर आपने नई प्रटेश की है और अगर आपके वो निकालना है अगर प्रड़क्टर फिल्म तो कुछ इस तरह से आप निकाल सकते हैं ठीक है तो गोप करता हूँ यह वीडियो आपको इंफॉर्मेटिव लगा होगा और आपको समझ आया होगा कि अगर आपके टीवी में प्रोटेक्टिव फिल्म लगी हुई है तो इसको किस तरह से निकाल है निकाल नहीं है या नहीं निकाल गी है तो इस वीडियो में यह हमने देखा थैंक यू फोर वचिंग दिस वीडियो